अब जिसका 11 question है 11 में आपको integration किसका करना है cos की power 4 2x dx को इसका आपको करना है integration cos की power 4 2x dx का ठीक है तो cos की power 4 को हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं cos square 2x का whole square ऐसी तो लिखोगे और अब cos square को कैसे replace करेंगे cos 2 theta का जो formula 2 cos square theta minus 1 वहाँ से cos square को टाएंगे तो भाई देखो cos 2 theta का formula क्या है इसका formula है 2 cos square theta minus 1 यहाँ से निकालेंगे cos square theta यह इदर आया तो 1 plus cos 2 theta 2 cos square theta तो finally cos square theta क्या आ गया 1 plus cos 2 theta by 2 यह अगर आपको cos square put करना है तो आप यह put करो logic यह कि अगर यहाँ theta है तो यहाँ क्या है और 2 theta तो यहाँ पर apply करते हैं integration bracket लगा लो और whole square है dx तो cos square में यह लगाना है 1 plus cos theta का double 2 theta तो 2x का double 4x upon 2 यही तो आएगा तो यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा 1 plus cos 4x का whole square 2 का square 4 dx 4 वाहर आजाएगा bracket इधर a plus b का whole square लगा लो a square plus b square plus का 2ab यह नि 2 cos 4x आजाएगा ठीक है अब दिखाओ 1 का square तो 1 होता है उस condition हम कर लेंगे इसका भी कर लेंगे अब यह cos square आ गया फिर से cos square को अटा तो इसी formula से तो क्या हो जाएगा 1 by 4 integration bracket 1 का square 1 हो गया इसमें लग गया formula क्या 1 plus cos theta का double 2 theta हो रहा है तो 4x का double क्या हो जाएगा 8x upon क्या है upon में 2 है तो upon में 2 रहेगा plus का 2 cos 4x और dx कुछ ऐसा result आ जाएगा ठीक है अब LCM लेकर solve कर दो तो 1 by 4 integration 1 plus 1 plus cos 8x upon 2 plus 2 cos 4x dx ठीक है इधर तक clear है अब वही same LCM लो और फिर simplify कर लो तो यहाँ पर अगर मैं LCM ले लो यानि 1 by 4 integration तो 2 अगर आपने LCM लिया तो क्या आ जाएगा देखो यहां 2 आ जाएगा यहां पर 1 plus cos 8x आ जाएगा और यह 2 cos 4x आ जाएगा आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा अब 2 plus 1 कितना हो था 3 3 लिख देंगे और यह cos 8x और यह 2 cos 4x ठीक है आप इतना नूट कर लो में स्कुरेज कर एक तो यह 2 को मैं बाहर कर देता हूं 1 by 8 कर देता हूं ठीक है अब integration में क्या क्या बचेएगा 2 plus 1 3 3 plus cos 8x और यह 2 cos 4x अब इंटीट करते हैं 1 by 8 बाहर 3 condition हो जाएगा 3x cos 8x का हो जाएगा sin 8x अपॉन 8 इसमें 2 बाहर आ गया cos sin 4x का क्या हो जाएगा cos 4x क्या हो जाएगा sin 4x अपॉन 4 plus का c अब 8 का multiply करोगे 3x by 8 इसमें करोगे sin 8x by 64 यहां करोगे 32 आएगा और 2 से डिवाइड होगे 16 आजाएगा प्लस का c तो यह आएगा इसका answer चेक कर लेते हैं कौन सब्सक्राइग एड इसमें कौन सब्सक्राइग एड और स्क्वाइर ना तो 1 plus cos 2 theta होता है सही था 1 plus cos square है इसमें फिर से double हुआ 2 LCM लिया अच्छा ठीक एक गलती तो यहां सब्सक्राइगा तो यहां 4 आएगा तो 4 से 4 तो यह कट जाएगा यहां पर यह सब्सक्राइगा तो यह सब्सक्राइगा वहैं यह टोड़र्य तो सही हो हगया यह तो हाई हो गया की है यह तरी बस गलती होई थी एलसी में जब टूली है तो यहां फोर करना था ठीक है तो वागी सब सही है आई होप आपको आपने अपने अंसर मैच कर लिया हो ठीक है चलो नेक्ट करें